हेलो फ्रेंज, वेलकम टू एजुकेशन अद्डाव, मैं हूँ अंकिता और मेरे चैनल पर आप देख सकते हैं बच्चों के लिए डिफरेंट अक्टिविटीज, बच्चों की लर्निंग से रिलेटेड, वर्क सीट, नोर्स, मैटेरियल, आट एंड क्राफ्ट और बहुत सार बच्चे को छोई नोर्स पर देख सकते हैं इन सब वोक्षीट के दोरा और इसके बद मैं सेट करूंगी प्रेयराइटिंग स्टोके जिसके दोरा आप बच्चे को एल्फाबेट लिखना सिखा सकते हैं तो अगर आपने दो डॉट्स भी बच्चे को जोईन करने के लिए तो बच्चे इस तरह से जॉइन नहीं करेगा बल्कि अगर आपने दो डॉट्स जॉइन करने के लिए दिये तो उसका फ्लो सही नहीं है तो इस तरह से करेगा तो उससे का अलफबेट्स लेटर्स लिखने में बुक्त प्रॉब्लम होगी तो हम कुछ वकषी डेली बच्चे से कराते हैं न Arseniy में जिसे बच्चे का फ्लो पर कंट्रोल हो तो हम प्री राइटिंग स्टोउक सिसे पूष देखते हैं in फश मोध को स्क्रिबलींग करनी है और स्टार्टिक में हम भच्चे को सबसे पहले pencil नहीं पकड़ाएंगे, सबसे पहले jambo crayons पकड़ाएंगे और भच्चे को jambo crayons पे practice कराएंगे, अब यहाँ बच्चे को scribbling करनी है, जैसे हमने यह rabbit बना, अब भच्चे को इस पे scribbling करनी है इस तरह से इसके बाद हर एक चगह पे बिचे स्क्रिब्लिंग करेगा इसे उसका प्रिखा सही होगा आप यहाँ पे ढरी बिचे क बicsit कुरी को अगर बिचे के रौकर अच्छे से प्रेक्टिस कर ले तوسके बद आप उसे चालर पैंसिल दे सकते हैं और pencil पकदा सकते हैं उसके बाद तो आप बहुत जादा practice कराएं बचे को स्क्रिबलिंग कराने की डिफ्रेंट आप यहाँ पर पिक्चर स्ट्रॉ करिए और बच्चा उसे स्क्रिबलिंग करें उसे color करें तो इसे बच्चे की जो control होती है pencil पे वो सही होती है इसके बाद हम कुछ इस तरह की वर्क सीट देंगे बचे की Jeanne Anda बचे की पहुँचा है सबना हं जा थरुक्ता बच्चे благодарast में पडिढ़ breakfast रा depends लिइन बचा इस तरह से अपने फ्लों के की होइज भर को वहा पहुँचाएगा स्टार्टिंग में हो सकता है बचा टच कर जाए क्योंकि बचे की फ्लो तनी सही कि और धीर धीर आप उसे प्रैक्टिस कराएंगे आप उसे इस तरह से वॉक्से डैली करने देंगी तब कोशे दिनों बाद उसके प्रैक्टिस बोक। अच्छी हो जाएगी और बिना टच किय यह पहुंचा पाएगा objects को और जैसे जैसे उसकी practice अच्छी होती जाएगी आप यह distance कम करते जाएगी यहाँ पर देख सेते हैं आप बचे के लिए और ज्याद़ टॉफ हो गया तो इससे उसकी practice और अच्छी होगी तो जैसे बचे के practice होगी उसके अनुसार आप बचे की वा करना है इसके बाद आप यहां देख सकते है spiral shape में ट्रेस करना है बचे को और फिर यहां से बचे को start करते हुए वाहर आना है इसके बाद मैंने एक ठेक crayon से या बना लिया है लूप अब बचे को इस लूप को follow करते हुए इस boy को school तक होम तक कहुंचाना है तो अब इस फ्लो भी सई होगी इसके बाद हम इस तरह से भी दे सकते हैं ट्रेसिंग करने के लिए आप बचे को इसमें ट्रस नहीं करानी है वाल में और उसे पाहर जाना है यहां से start करनी है और different different तरह कि यहां पे हमने wave दिया यहां पे हमने upper loop दिया यहां पे jig-jag दिया यहां पे straight line इस तरह से हम बचे की प्रैक्टिस कराएंगे फ्लो के लिए इसके अलावा आप कुछ और वाक सीट देख सकते हैं यहां बचे को यहां पैटर्न फॉलो करनी है सबसे पहले बचे थोड़ा दूर भी कर सकता है लेकिन जैसे जैसे उसके प्रैक्टिस होगी आप उसे पास पास ड्रो करने के लिए कहेंगे और बिना टच हुए इसके अलावा फ्लॉर्स बना सकते हैं और इसे इसे पैटर्न में फील करने के लिए और जहां पर अपने डॉर्स देवा है उसे स्पारल बनाने के लिए कह सकते हैं इसके अलावा हम दो डॉट्स दिये और सेम कलर मैच करते हुए बच्चे को जैसे यह ग्रीन है तो यह ग्रीन पैंसिल लेगा और उसे लूप बनाते हुए दोनों डॉट्स को मैच करानी है तो इसे बच्चे की कलर की भी पहचान होगी और साथ में उसकी प्रैक्टिस भी अच्चाई इसका फ्लो सही हो जाए तब हम बच्चे से कराएं गे प्री राइटिंग स्ट्रोक्स स्टैंडिंग लाइन और स्लिपिंग लाइन इसकी प्राक्टिस भी हम स्टार्टिंग में बच्चे को छोड़ा सा कलर फूल वे में कराएंगे जैसे हम नहां पर डॉट्स बना दिये हैं अब बचे को color से match करते हुए standing line ड्रॉ करनी है तो इस तरह बच्चा color match करते हुए standing line ड्रॉ करेगा और जैसे इसके practice हो जाएगी तब हम और पास-पास कर देंगे थाकि बचे की practice और ज्यादा हो सके इसके बाद हम करेंगे और practice यहाँ आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है clouds और यहाँ पे grass अब उसे यहाँ पे tracing करनी है सबसे पहले देन हम उसे देंगे यहाँ दो dots को match करानी के लिए देन हम खुझ से यहाँ पे बचे को ड्रॉ करनी के लिए देंगे तो यह तीनों तरह से बचे के standing line practice होगी इसके बाद हम slipping line की बात करते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं sleeping line के लिए हमने बहुत सारे dots बना दिया है अब बचे को यह color जैसे green color है अब उसे standing line यहाँ तक ड्रॉ करनी है तो starting में बच्चा straight line न ड्रॉ करके थोड़ा सा तरह से कर सकता है बढ़ जैसे जैसे बचे के practice होगा वह standing line ड्रॉ करें sleeping line ड्रॉ करेंगा इसके बाद sleeping line की और practice कराने के लिए हम बचे को यह floor और यहाँ पे हमने दे दिया है floor part अब बचे को floor part को इस तरह से पहले ट्रेस करना है then straight line यहाँ पे आप dots देतेंगे और बचे को यहाँ पे dots को मैच करना है then यहाँ पे खुच से dots sleeping line ड्रॉ करनी है तो यह तीन तरीके से बचे के standing line और sleeping line प्राक्टिस होगी अभी तक हमने छोटे-छोटे पार्ट्स दिये थे अब standing line यहाँ से start करनी है बचे को और flow को control करते हुए यहाँ इस dots तक बलून को लाना है same साथ में आप color का भी ध्यान रखेंगे ताकि बचे का color भी पहचान होता रहे और इस तरह से हम sleeping line के practice कराएंगे यहाँ पे हमने बना दिया है इसे home तक पहुचाना है बचे यहाँ home तक sleeping बॉल को फिल तक ब्रेस को hangers तक तरह से sleeping line के practice same हम pattern follow करेंगे left slanting line और red slanting line के लिए सबसे पहले हम बचे को tracing के practice कराएंगे यहाँ पे आप star and draw it draw कर दीजिए अब बच्चा इस तरह से tracing करेगा सबसे पहले right slanting line की then दो dots को match करते हुए slanting line draw कराएंगे then आप बच्चे को बिना dots के भी draw करने के लिए कहेंगे इसके बाद जब यह बच्चे right slanting line के practice कर ले तब आप बच्चे से left slanting line के practice कराएंगे बच्च को फ्लार तक पहुचाना है down curve tracing के द्वारा इस तरह से mountain and rocket है इसे up curve के द्वारा अब बच्चे से आप बोलेंगे यहाँ पे उसे dots को join करते हुए down curve करना है यह up curve करते हुए bird को tree तक पहुचानी है same आप यहाँ पे एक slanting line के लिए draw कराएंगे तो यहाँ बच्चा slanting line भी draw कर रहा है और left curve right curve के लिए आप वेप के द्वारा करा सकते हैं यह वह left curve then इस तरह से right curve आप इसके अलावा एश्टरेक बना सकते हैं बच्चे को और उसमें different different shape आपको यहाँ पे ड्राव करने को standing line, sleeping line, left slanting, right slanting, left curve, right curve, up curve, down curve तो इस तरह से बच्चे की हर तरह की प्राक्टिस हो जाएगी उमीदे आपके लिए वीडियो यूजफुल रहोगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करेंगा और मेरे चैनल पे नहें तो सब्सक्राइब जरूर करेंगा, thank you